Hello everyone, welcome to Wifi Education. Wifi Education की इस वीडियो में हम आज एक नई सीरीज स्टार्ट करेंगे IB ACIO Grade-II post के लिए special most expected questions series. ये सीरीज़ का सेट नंबर 1 रहेगा जिसमें हम काफ़ी सारे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो आपके बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड होंगे। ये सीरीज़ 9 दिन लगातार नॉन स्टॉप रहेगी। इसमें काफ़ी सारे सेट आपको देखने को मिलेंगे। ये सेट नंबर 1 मैं आप तक लेके आ रहा हूँ। मेरा नाम है मोहित गर्गा। सो अब ज़्यादा विलंब ना करते हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, who was the first Indian to win the Miss Universe title. Miss Universe title पहली इंडियन कौन सी बनी थी जिसके द्वारा जीता गया था? ये आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसके लिए जो बेस्ट ऑप्शन है हमारे पास वो है सुष्मिता सेन। सुष्मिता सेन ये इंडिया की पहली महिला बनी थी जिनके द्वारा रिसीव किया गया था, जीता गया था मिस यूनिवर्स टाइटल। इसका राइट उत्तर है फर्स्ट ऑप्शन सुष्मिता सेन। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए मिस जो वर्ल्ड का टाइटल है, मिस वर्ल्ड का जो टाइटल है वो पहला किसके द्वारा जीता गया था? इसका सही उत्तर होगा रीता फेरिया। रीता फेरिया ये इंडिया की पहली महिला थी जिसके द्वारा जीता गया था मिस वर्ल्ड टाइटल। दोनों याद रखिए, दोनों इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, second number question, what was the historical name of the city Guwahati? यानी जो एक सिटी है गुवाहाटी असम का, हमसे पूछा गया है इसका जो हिस्टोरिकल नाम है, ऐतिहासिक नाम, उसका सिटी का नाम पूछा गया है। दिए गए चार ऑप्शन में से जो हमारे पास बेस्ट ऑप्शन दिया गया है वो दिया गया है पराग ज्योतिषपुरा। इसका जो सही उत्तर है वो है फर्स्ट ऑप्शन में पराग ज्योतिषपुर जो है ये है पुराना नाम गुवाहाटी सिटी का। इसका राइट उत्तर है हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन पराग ज्योतिषपुर। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए असम की जो कैपिटल है वो है दिसपुर और जो सीएम है वो हैं सर्बानंद सोनोवाल और जो गवर्नर हैं वो हैं जगदीश, जगदीश मुखी, जगदीश मुखी, ये भी याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्ड नंबर क्वेश्चन, केवीआईसी जो है Khadi and village industries commission act, ये कब पास हुआ था, किस ईयर में पास हुआ था? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। इसका जो सही उत्तर है वो है 1956, 1956। 1956 में केवीआईसी एक्ट जो है ये पास हुआ था। इसका सही उत्तर है डी ऑप्शन 1956। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए केवीआईसी का हेडक्वार्टर कहाँ है, उसका राइट उत्तर होगा मुंबई में। मुंबई महाराष्ट्र में लोकेटेड है हेडक्वार्टर ऑफ केवीआईसी। इसके अलावा सेकंड क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे, इसके जो चेयरमैन हैं उनका नाम आपसे पूछा जा सकता है। इसके जो चेयरमैन हैं वो हैं विनय कुमार सक्सेना। विनय कुमार सक्सेना ये हैं चेयरमैन ऑफ केवीआईसी, ये आप याद रखिए, यानी वी के सक्सेना। इसके अलावा आपसे ये भी पूछा जा सकता है इनके द्वारा रिसेंटली सिल्क प्रोसेसिंग प्लांट कहाँ पे लगाया गया है। इनके द्वारा अपना जो सिल्क प्रोसेसिंग प्लांट है वो लगाया गया है सुरेंद्र नगर में।
सुरेंद्र नगर जो कि एक सिटी है गुजरात का, गुजरात का एक सिटी है सुरेंद्र नगर, यहाँ पे लगाया गया है सिल्क प्रोसेसिंग प्लांट। इसके अलावा गुजरात की जो राजधानी है वो है गांधीनगर, जो कि कॉन्स्टिट्यूएंसी है अमित शाह की, जो हमारे गृह मंत्री हैं यानी होम मिनिस्टर हैं। और गुजरात के जो सीएम हैं वो हैं विजय रूपानी, विजय रूपानी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, fourth number question, the approximate diameter of the sun is dash times the diameter of earth. यानी जितना धरती का डायमीटर है, हमसे पूछा गया है अप्रॉक्सीमेटली कितने टाइम्स बड़ा है जो सूर्य का जो डायमीटर है, ये हमसे पूछा गया है। इसका जो सही उत्तर है वो है 109 टाइम्स। राइट आंसर है इस क्वेश्चन का फर्स्ट ऑप्शन 109 टाइम्स जो डायमीटर है सन का वो ज़्यादा है as compare to diameter of earth. इसका जो राइट उत्तर है वो है फर्स्ट ऑप्शन 109। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, fifth number question, dash is the hottest planet in the solar system. यानी सबसे हॉटेस्ट प्लैनेट जो है सोलर सिस्टम का, उसका नाम हमसे बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है। आपको ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका जो सही उत्तर है वो है फोर्थ ऑप्शन वीनस। वीनस जो है इसको कंसीडर किया जाता है as the hottest planet in the solar system. इसका जो सही उत्तर है वो है fourth option Venus. Next question देखिए, six number question, dash was the first chief election commissioner of India. यहाँ पे हमसे पूछा गया है पहले जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है बने थे उनका नाम पूछा गया है। ये आपको चार ऑप्शन दिए गए थे, इसका जो सही उत्तर है वो है सेकंड ऑप्शन सुकुमार सेन। सुकुमार सेन जो हैं ये थे पहले chief election commissioner of India. इसका राइट उत्तर है सेकंड ऑप्शन सुकुमार सेन। अगर आपसे पूछा जाए प्रेजेंट में जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं उनका नाम क्या है, उसका सही उत्तर होगा सुनील अरोड़ा। सुनील अरोड़ा। इसके अलावा यहाँ पे चीफ इलेक्शन कमीशन की बात है, इसके आगे यानी इनके नीचे दो पद होते हैं, एक तो होता है इलेक्शन कमिश्नर, एक होता है इलेक्शन कमिश्नर, यानी दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं इनके नीचे, ये आप याद रखें। जो पहले जो इलेक्शन कमिश्नर है उनका नाम है राजीव कुमार, ये भी काफ़ी बारी पूछते हैं एग्जाम में, राजीव कुमार। और सेकंड जो है वो है सुशील चंद्र, सुशील चंद्र, ये हैं दो इलेक्शन कमिश्नर, ये आप याद रखें। और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उनका नाम है सुनील अरोड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, seventh number question, the micro small and medium enterprises development act was passed in the year dash. यानी एमएसएमई जो एक्ट है वो किस ईयर में पास हुआ था, यहाँ पे हमसे यहाँ ये पूछा गया है। आपके ये चार ऑप्शन हैं, इसका जो सही उत्तर है वो है सेकंड ऑप्शन में 2006। 2006 में जो एमएसएमई एक्ट है वो पास किया गया था। इसका जो सही उत्तर है वो है सेकंड ऑप्शन 2006। और इंडिया के जो एमएसएमई मिनिस्टर हैं वो है नितिन गडकरी, नितिन गडकरी, ये भी याद रखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, eighth number question, name the smallest district in India, यानी इंडिया का सबसे छोटा जिला जो है उसका नाम यहाँ से हमें पूछा गया है। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। इसका जो सही उत्तर है दिए गए चार ऑप्शन में से वो है माहे। माहे जो है ये इंडिया का सबसे छोटा जिला है। इसका जो एरिया है वो भी आप याद रख सकते हो, अप्रॉक्सीमेटली नाइन स्क्वायर किलोमीटर, यानी इसका जो एरिया है वो ओनली नौ किलोमीटर का है, नौ स्क्वायर किलोमीटर का। इसके अलावा अगर पूछा जाए ये कहाँ पे लोकेटेड है, काफ़ी बारी हमें ऑप्शन में माहे नहीं देते, हमें देते हैं पौंडीचेरी। ये एक जिला है पौंडीचेरी का, ये भी आप याद रखिए, पौंडीचेरी का एक जिला है माहे, इसका एरिया है नौ स्क्वायर किलोमीटर और ये इंडिया का सबसे छोटा जिला है जिसका नाम है माहे। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए सबसे जो लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट है इंडिया का, यानी सबसे जो बड़ा जिला है इंडिया का, उसका नाम क्या है, उसका नाम है कच्छ। कच्छ जो है ये है इंडिया का सबसे बड़ा जिला और ये गुजरात का एक जिला है। गुजरात में लोकेटेड है कच्छ, ये इंडिया का सबसे बड़ा जिला है। और अगर पूछा जाए इसका जो एरिया है वो कितने स्क्वायर किलोमीटर का है, इसका जो एरिया है वो है छियालीस हज़ार छः सौ बावन, ये है इसका एरिया, ये भी आप याद रखिए, ये है कच्छ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ninth number question, name the western most point of India, यानी जो वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट है इंडिया का उसका नाम हमें यहाँ से पूछा गया है। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन दिया गया है वो दिया गया है गुहार मोटा। गुहार मोटा जो है ये वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट है इंडिया का। इसका जो सही उत्तर है वो है fourth option Guhar Mota. Next question देखिए, tenth number question, name the oldest operating port in India built by British East India Company, यानी सबसे पुराना ऑपरेटिंग पोर्ट का नाम यहाँ पे हमें पूछा गया है जो कि British ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा बनाया गया था, ये यहाँ से हमें पूछा गया है। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन है हमारे पास वो है कोलकाता पोर्ट। कोलकाता पोर्ट जो है ये सबसे पुराना पोर्ट है जो कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा सेटअप किया गया था। इसका सही उत्तर है फोर्थ ऑप्शन कोलकाता। अगर पूछा जाए British East India Company India में कब सेटअप हुई थी, उसका सही उत्तर होगा 1600 एडी में। ये आप याद रखिए 1600 एडी में ये यहाँ पे सेट हुई थी इंडिया में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। ये भी काफ़ी पूछता है एग्जाम में, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्यारह number question, which of the following is not a part of Chardham Yatra, यानी चारधाम यात्रा जो है इसका कौन सा पार्ट नहीं है दिए गए चार ऑप्शन में से, जो कि नॉर्थ इंडिया में आते हैं। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन है हमारे पास वो है first option Vaishno Devi. Vaishno Devi temple जो है इसको कंसीडर नहीं किया जाता चारधाम यात्रा में। इसका सही उत्तर है फर्स्ट ऑप्शन वैष्णो देवी। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए दो प्रकार के चारधाम होते हैं, एक तो होता है छोटा चारधाम, छोटा चारधाम यानी स्मॉलेस्ट, उसके बाद एक होता है बड़ा चारधाम। दो प्रकार के चारधाम होते हैं, एक तो है छोटा चारधाम, एक होता है बड़ा चारधाम। जो छोटा चारधाम है इसमें यात्रा होती है बेसिकली गंगोत्री की, गंगोत्री, उसके बाद यमुनोत्री, यमुनोत्री के बाद केदारनाथ, केदारनाथ के बाद बद्रीनाथ, बद्रीनाथ। ये चार होली प्लेसेस हैं जिनकी यात्रा की जाती है इस छोटा चारधाम में। ये भी काफ़ी पूछता है एग्जाम में। छोटा चारधाम में आते हैं गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ। इसके बाद बात करते हैं बड़ा चारधाम की। बड़ा चारधाम में जो पार्ट हैं इस होली प्लेसेस के, सबसे पहले है पुरी, पुरी तीर्थ जो कि उड़ीसा में लोकेटेड है। उसके बाद नेक्स्ट है रामेश्वरम, रामेश्वरम। नेक्स्ट है द्वारका, द्वारका के बाद है बद्रीनाथ, बद्रीनाथ। ये चार प्लेस हैं जिनकी यात्रा की जाती है बड़ा चारधाम में। ये दोनों याद रखिए, दोनों काफ़ी एग्जाम में पूछते हैं। जो बद्रीनाथ है ये छोटा चारधाम और बड़ा चारधाम दोनों में कॉमन है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बारह number question, the movement of the local farmers of Bardoli in Gujarat against the British in 1928 was lead by, यानी फार्मर्स किसानों के द्वारा एक मूवमेंट स्टार्ट की गई थी लोकल लेवल पे, जिसका नाम था बडोली। ये गुजरात में एक प्लेस है, वहाँ पे स्टार्ट की गई थी ब्रिटिश के अगेंस्ट 1928 में। हमें यहाँ से ये पूछा गया है इस मूवमेंट को लीड किसके द्वारा किया गया था। इस मूवमेंट को लीड किया गया था सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा। इसका जो सही उत्तर है वो है फोर्थ ऑप्शन, सरदार वल्लभ भाई पटेल। यहाँ से आपको दो तीन क्वेश्चन जो हैं वो पूछे जा सकते हैं। इनके बड़े के उपलक्ष्य में हर साल नेशनल यूनिटी डे मनाते हैं हम इकतीस अक्टूबर को। नेशनल यूनिटी डे यानी राष्ट्रीय एकता दिवस ये मनाया जाता है इकतीस अक्टूबर को। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए, इनके लिए एक इंडिया में एक बनाया गया है statue of unity, statue of unity इसके लिए बनाया गया है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के लिए बनाया गया है ये स्टैचू ऑफ यूनिटी, ये आप याद रखें। और ये नर्मदा जिले में बनाया गया था, नर्मदा डिस्ट्रिक्ट जो कि लोकेटेड है नर्मदा जिले में गुजरात में, ये आप याद रखें। और इसकी जो हाइट है वो है एक सौ बयासी मीटर की, एक सौ बयासी मीटर। और काफ़ी बारी पूछते हैं इससे इसके जो डिज़ाइनर है, रिसेंटली एग्जाम हुआ था आरआरबी एनटीपीसी का, उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन आया था इस स्टैचू ऑफ यूनिटी को डिज़ाइन किसके द्वारा किया गया था। इसको डिज़ाइन किया गया था राम वनजी सुतार के द्वारा, राम वनजी सुतार के द्वारा इसको डिज़ाइन किया गया था इस स्टैचू ऑफ यूनिटी को, ये भी याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, thirteen number question, Wilson's disease is an inherited disorder in which excessive amounts of dash accumulate in the body. यानी विल्सन्स डिसीज जो है ये एक प्रकार का इनहेरिटेड डिसऑर्डर होता है, किस चीज़ की एक्सटेंड होने की वजह से ये जो रोग है वो हो सकता है। यानी इस दिए गए चार ऑप्शन में से कौन सा प्रोडक्ट है अगर इसकी मात्रा बॉडी में ज़्यादा हो जाए तो ये डिसीज़ हो सकता है, जिसका नाम है विल्सन्स डिसीज़। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन दिया है वो दिया गया है सेकंड ऑप्शन में कॉपर। इसका सही उत्तर है सेकंड ऑप्शन कॉपर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए fourteen number question, the instrument of surrender which ended the Portuguese rule in India was signed on. यानी इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर जो है ये कब पास हुआ था, कब इसके, अ, पोर्तुगीज़ के द्वारा साइन किया गया था, जिसके माध्यम से इनके द्वारा, अ, पोर्तुगीज़ का जो रूल था वो ख़त्म हो चुका था इंडिया में। ये पूछा गया है ये कब साइन हुआ था। दिए गए चार ऑप्शन में से जो हमें बेस्ट ऑप्शन दिया गया है वो दिया गया है 19 दिसंबर 1961। इसका जो सही उत्तर है वो है second option nineteen of December 1961। I hope आप सभी ने ये क्वेश्चन सही अटेम्प्ट किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 15 number question, the East India Company sent Captain William Hawkins to the court of emperor dash in 1608 to seek permission to open a factory at Surat. यानी ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा अपने कैप्टन को भेजा गया था जिसका नाम था विलियम हॉकिंस। किस मुगल एम्परर के कोर्ट में भेजा गया था, उससे परमिशन लेने के लिए जो फैक्ट्री सेटअप करनी थी इन्होंने सूरत में, उसके लिए इनके द्वारा परमिशन लेने के लिए किसके कोर्ट में भेजा गया था, इस विलियम हॉकिंस को। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन दिया है वो दिया गया है जहांगीर। ये गया था जहांगीर के कोर्ट में, जिसमें इनके द्वारा राइट दिए गए थे इनको फैक्ट्री सेटअप करने, करने के सूरत में। इसका सही उत्तर है first option Jahangir. Next question देखिए 16 नंबर क्वेश्चन, the SDG यानी sustainable development goals India index is developed by dash. यानी एसडीजी इंडिया इंडेक्स जो है इसको हर साल किसके द्वारा डेवलप किया जाता है। दिए गए चार ऑप्शन में से जो हमें बेस्ट ऑप्शन दिया गया है वो दिया गया है नीति आयोग। नीति आयोग जो है जिसको पहले प्लानिंग कमीशन बोलते थे, इनके द्वारा हर साल प्रिपेयर किया जाता है इस एसडीजी इंडिया इंडेक्स को। इसका जो सही उत्तर है वो है बी ऑप्शन नीति आयोग। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए नीति आयोग के जो सीईओ हैं वो हैं अमिताभ कांत, अमिताभ कांत, और जो वाइस चेयरमैन हैं, वाइस चेयरमैन वो हैं राजीव कुमार, राजीव कुमार। और इसके जो चेयरमैन होते हैं वो होते हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं प्रेजेंट टाइम पे। नेक्स्ट देखिए 17 number question, which of the following gases is, is consistently seen to be most abundant in a volcanic eruption. यानी कौन सी गैस है जो कि कंसिस्टेंटली सीन होती है, यानी ज़्यादातर पाई जाती है जब कोई भी वॉल्केनिक इरप्शन होता है उसके माध्यम से सबसे ज़्यादा जो गैस है वो कौन सी पाई जाती है। दिए गए चार ऑप्शन में से जो हमें बेस्ट ऑप्शन दिया गया है वो दिया गया है वाटर वेपर। वाटर वेपर सबसे ज़्यादा पाया जाता है जब कोई भी वॉल्केनिक इरप्ट होता है। इसका जो सही उत्तर है वो है C option water vapour. Next question देखिए 18 number question, the Supreme Court of India has declared access to the internet a fundamental right under article dash of the Indian constitution. Supreme Court of India के द्वारा डिक्लेयर किया गया था इंटरनेट एक फंडामेंटल राइट होगा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का। ये किस आर्टिकल के अधीन होगा as a fundamental right of Indian citizen? इसका जो सही उत्तर दिया है वो दिया गया है सी ऑप्शन आर्टिकल 19 के अधीन। आर्टिकल 19 के अधीन सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा डिक्लेयर किया गया था जो इंटरनेट है वो एक हर एक सिटीजन का एक फंडामेंटल राइट होगा। इसका जो सही उत्तर है वो है सी ऑप्शन आर्टिकल 19। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 19 number question, which of the following diseases is not transmitted from one person to another. यानी दिए गए चार डिसीज में से कौन सा डिसीज है जो कि ट्रांसमिट नहीं होता, एक पर्सन से दूसरे पर्सन को ट्रांसमिट नहीं होता। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन दिया है वो दिया है सिरोसिस। सिरोसिस एक ट्रांसमिटेड डिसीज नहीं है। इसका जो सही उत्तर है वो है C option cirrhosis. Next question देखिए 20 number question, who is the first general of Indian Army whose retirement day is celebrated as the Armed Forces Veterans Day. हमसे पूछा गया है पहले इंडिया के जो आर्मी के जो चीफ बने थे, जनरल बने थे, उनका नाम क्या है, जिनके रिटायरमेंट यानी जिन जब इनके द्वारा सेवा मुक्ति की गई थी उस डेट को एज ऑब्जर्व किया जाता है इंडिया में आर्म्ड फोर्सेस वेटरन्स डे। ये इनका नाम बेसिकली यहाँ पे हमें पूछा गया है। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन दिया है वो दिया है general K M Cariappa. General, general K M Cariappa जो हैं इनके द्वारा रिटायरमेंट दिया गया था, ये आप याद रखें 14 जनवरी को, और इनके द्वारा 15 जनवरी को अपनी जो पोस्ट है वो संभाली गई थी। 15 जनवरी को हर साल इंडियन आर्मी डे मनाते हैं और 14 जनवरी के द्वारा इनके द्वारा रिटायरमेंट अनाउंस की गई थी। इसी डे को हम हर साल आर्म्ड फोर्सेस वेटरन्स डे मनाते हैं। दोनों याद रखिए, दोनों ही एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 21 number question, which leader gave us the C R formula, यानी सी आर फार्मूला किसके द्वारा दिया गया था। आपके ऑप्शन है महात्मा गांधी, सी आर दास, तिलक या फिर सी राजा गोपाल आचार्य। सी आर फार्मूला जो है ये बेसिकली सबसे पहले जो दिया गया था वो दिया गया था सी राजा गोपालाचारी के द्वारा। इसका जो सही उत्तर है वो है D option C Rajagopalachari. Next question देखिए 22 number question, if the inflation in an economy is rising rising steadily the central bank might, यानी जब महंगाई इंडिया में बढ़ती है, एक इकोनॉमी में बढ़ती है, उसके बाद पूछा गया है जो सेंट्रल बैंक का जो काम होता है वो क्या होता है। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। इसका जो सही उत्तर दिया गया है वो दिया गया है increase the repo rate. Increase the repo rate यानी जो आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, वो रेपो रेट जो है जो है इसको इंक्रीज कर देगा ताकि जो इंडिया में जो महंगाई है वो कम हो सके। यानी महंगाई को कंट्रोल करने के लिए जो सेंट्रल बैंक है इसके द्वारा इंक्रीज किया जाएगा रेपो रेट को। इसका सही उत्तर है first option A option, increase the repo rate.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तेईस number question, merchant discount rate refers to dash. Merchant discount rate जो है इसकी डेफिनेशन हमें यहाँ से पूछी गई है। इसका जो सही उत्तर है दिए गए चार ऑप्शन में से वो दिया गया है ए ऑप्शन में, the rate charged to a merchant for payment processing services on debit and credit card transactions. यानी एक प्रकार का चार्ज जो कि चार्ज किया जाता है एक व्यापारी से जो है मर्चेंट फॉर पेमेंट, जब कोई वो पेमेंट करता है, processing service on debit card and credit card transactions, इस पर जो भी रेट चार्ज किया जाता है उसको बोलते हैं मर्चेंट डिस्काउंट रेट। इसका जो सही उत्तर है वो है ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चौबीस number question, name the only metal that is anti bacterial. यानी दिए गए चार ऑप्शन में से कौन सी मेटल है जो कि ओनली मेटल है जो कि एंटी बैक्टीरियल है, वो कौन सी मेटल है वो हमें यहाँ पे पूछा गया है। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन है वो है कॉपर। कॉपर जो मेटल है ये एक प्रकार की एंटी बैक्टीरियल मेटल है। इसका सही उत्तर है D option copper. Next question देखिए पच्चीस number question, Mehrunnisa who was known as Noor Jahan was the wife of. Mehrunnisa जो है ये एक नाम है नूर जहां का, ये किसकी वाइफ थी ये पूछा गया है। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन है वो है जहांगीर। जहांगीर की वाइफ का नाम था, पत्नी का नाम था जिसका नाम था नूर जहां, और इसको एक टाइटल दिया जाता था जिसका नाम है मेहरू निसा। इसका जो सही उत्तर है वो है A option Jahangir. Next question देखिए छब्बीस number question, which of the following is the primary sex organ in females. यानी प्राइमरी सेक्स जो ऑर्गन होते हैं फीमेल्स में वो कौन से होते हैं। इसका जो सही उत्तर दिया गया है वो दिया गया है बी ऑप्शन में ओवरी। ओवरी जो है ये प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होते हैं फीमेल्स में, महिलाओं में। इसका जो सही उत्तर है B option ovary. Next question देखिए सत्ताईस number question, who performs the task of capturing oxygen in the blood. यानी किसके द्वारा जो टास्क है वो परफॉर्म किया जाता है जिसके माध्यम से कैप्चर किया जाता है ऑक्सीजन को ब्लड में, ये पूछा गया है। ये जो टास्क है वो किसके द्वारा परफॉर्म किया जाता है। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन दिया गया है वो दिया गया है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन के द्वारा कैप्चर किया जाता है ऑक्सीजन को ब्लड में। इसका जो सही उत्तर है वो है B option haemoglobin. Next question देखिए अट्ठाईस number question, in the sequence of planets in the solar system which planet comes in between Mercury and Earth. हमें पूछा गया है अगर हम सोलर सिस्टम की जो प्लैनेट्स की सीक्वेंस है उसको अरेंज करें, हमें पूछा गया है मरकरी और अर्थ के बीच में कौन सा प्लैनेट आएगा। दिए गए चार ऑप्शन में से इसका जो राइट उत्तर दिया गया है वो दिया गया है सी ऑप्शन वीनस। हम बोलते हैं मरकरी वीनस अर्थ, ये इसका सही उत्तर होगा। इसका जो सही उत्तर है वो है C option Venus. Next question देखिए उनतीस number question, which of the following is a natural flame retardant. यानी दिए गए चार ऑप्शन में से नेचुरल फ्लेम रिटायरडेंट जो है वो पूछा गया है कौन सा है। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन है वो दिया गया है A option DNA. DNA जो है ये है नेचुरल फ्लेम रिटार्डेंट। इसका सही उत्तर है ए ऑप्शन डीएनए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तीस number question, on which river and in which state is the Jayakwadi dam situated. यानी किस नदी पे और किस स्टेट में, किस राज्य में पूछा गया है जयकवाड़ी डैम जो है वो लोकेटेड है, सिचुएटेड है। आपके ऑप्शन है ये चार वाले, इसका जो सही उत्तर है वो है गोदावरी नदी, महाराष्ट्र। गोदावरी नदी महाराष्ट्र में लोकेटेड है। यहाँ पे एक बांध बना हुआ है जिसका नाम है जयकवाड़ी डैम। इसका जो सही उत्तर है वो है A option, Godavari river, Maharashtra. Next देखिए इकतीस number question, to which of the following Indian states does Mardani Khel, one of the famous martial art forms in India belong. यानी किस राज्य से बिलोंग करता है मर्दानी खेल, जिसको हम एक फेमस मार्शल आर्ट का दर्जा देते हैं। हमें पूछा गया है ये कौन से राज्य में खेला जाता है ये मर्दानी खेल। इसका जो सही उत्तर है दिए गए चार ऑप्शन में से वो दिया गया है सी ऑप्शन, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के एक फेमस मार्शल आर्ट है जिसका नाम है मर्दानी खेल। इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन, महाराष्ट्र। ये क्वेश्चन आप सभी के लिए है जिसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। Question for all of you, Madhavpur Mela take place in dash. यानी माधवपुर मेला जो है ये भारत के कौन से राज्य में सेलिब्रेट किया जाता है। आपके ऑप्शन है महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश। आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। सो, ये था सेट नंबर वन जो हमने काफ़ी डिटेल में कवर करने की कोशिश की है इस सेट नंबर वन में। इस सीरीज़ में काफ़ी सारे सेट्स आएंगे, बट आपको एक काम करना है, इस सीरीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना है ताकि जो भी students IB ACIO grade two post के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके पास ये सीरीज़ की रिकमेंडेशन पहुंच सके। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो इस सेट नंबर वन की, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Wifi Education को ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे इसकी जो पीडीएफ है वो अपलोड कर दी जाएगी थोड़े समय बाद। आपको Wifi Education यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और टेलीग्राम चैनल को भी जरूर ज्वाइन करना है ताकि आपको सभी पीडीएफ्स और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहें। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको इन क्वेश्चन से रिलेटेड जो हमने सेट नंबर वन में डिस्कस किए हैं, अगर आपको कोई डाउट है, कन्फ्यूजन है किसी क्वेश्चन के रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। आपका कमेंट हंड्रेड परसेंट रिप्लाई किया जाएगा और आपका जो डाउट होगा वो भी हंड्रेड एंड वन परसेंट क्लियर भी किया जाएगा। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching, take care, good bye, God bless you all, keep supporting Punjab Wifi Education. अगर आपने अभी तक हमारा चैनल Wifi Education को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह की जो इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ होती हैं उनको आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएँ। So thank you so much.